शनिवार को बद जमू के साथ कई अन्य मेदाने जिलों में बारिश से जहां मौसम में कुछ हद तक थंड़क महसूस की जा रही है वहीं डोडा और किष्टवार के उपरी इलाकों में इस सीजन की पहली बरफबारी हो चुकी है डोडा में भदरवा के पहाड बरफ से लच चुके हैं तो वहीं किष्टवार के सिंथन टॉप इलाके में भी बरफबारी का लोग लुट्फ उठाते हुए नजर आ रहे हैं तो आप तस्वीरे ये सामने देख सकते हैं कि कल जहां जमू में देरशाम तेज बारिश देखने को मिली तो वहीं पर आपको बता दे कि परवत्य इलाके यानि किष्टवार और डोडा संभाग के अगर कश्मीर की बीबात की जाए तो वहां पर पहाडों पर बरफ देखन के नजर आ रहे हैं कि चलिए इसी पैदिक जानकारी लेंगे हमारे साथ हमारे समवाता अजय शान जुड़ चुके हैं और विकास भी हमारे साथ डोड़ा से जुड़े हुए हैं अजय बताईएगा फिलहाल मौसम में जो तबदीली आई है कितनी राहत लोगों को मिली है औ और किस तरीके का मजब लोग इस बरफ का लेते हुए नजर आ रहे हैं रुपाली देखे एक लंबे ड्राइस्पेल के बाद बेखशत हलकी बहुचा रहे ही मेदानी आलाकों में पड़ी हैं लेकि गुबती आलाकों में जैसे आपने कहा कि सफेर चादुद बरफ की जो है चुरू हो गई है हाला कि अभी उतनी राहत जमीन दारों को नहीं मिली है क्योंकि फसनों को नुफसान जरूर पहुंचा है जो ड्राइस पर चल रहा था लेकिन जो खुशकी चल रहे थी जिस वज़ए से कुछ मौसमी दिमारियां लोगों को देखने को मिल रही थी नजला उन्चाई वाली चोटियां हैं वहां पर हल्की बात जुरूर हुआ है लेकिन उत्री राहत अभी नहीं मिली है कि जो खिसान हो खास कर क्योंकि केसर की फसल भी आने वाली है और जो फसले बीजी गे थी वो भी अच्छा रिजर्ट इस वार नहीं आया है असली फसल महीं है लेकिन उमीद ये जगाई जा रही है कि आने वाले दिनों में फिर जो उचारे होंगी उससे लोगों को जुरूर नसीब हो बिल्कुल दोड़क से अगर बात की जाए विकास भी मारे साथ जुड़े वे विकास वहाँ पर क्या कुछ चाहल है क्योंकि गर्मी जो है कुछ जादा देखने को मिल रही थी अब राहत जो है लोगों को मिली जरूर है इस बारिश और बरफ के कारण कि जरूर आज यहां पर बरबारी हुई है और इसके बार जो है यहां पर काफी सारे जितने पिर टूरिस्ट हैं वो घूमने फिरने आते हैं और पिछले बार की तरह इस बार भी आंकड़ा तूटने वाला क्योंकि पांस लाग से जादा यहां पर टूरिस्ट गूमने आएते अगर यह और जादा बरबारी हो जाती है यानि कुल डंडा वाली साइट यानि भधरवाज जाईवेली यह तमाम जगाओं पर होती है तो उसके बाद और जादा टूरिस्ट यहां गूमने आते हैं और तरीके का महाल है क्या टूरिस्ट आने शुरू हो चुके है यह अक्सर के देखा जाता है जादा परफारी होती है तो सर्दियां का जो परफोप होता है जादा होता है इस पार जो पहाड़ों पर बरफी चाहिए गलेश ते वह जादा पिगले हैं जिस वज़े से हमने सबसे वहां वैली में पूरिश आते हैं उनकी मुवर जूरू वहां पर बढ़ी है जिस वज़े से वहां पर धंदा भी बढ़ा है कुछ लोगों ने अपने वहां पर रेडियां लगाई है कुछ गाड़ियों पर खाने पीने की सामान लेके आरे लेकिन जिस कदर वहां बात थोड़ी राहत मिली है जैसे मैंने कहा कि जो उपरी आप ग्याराइब तो इन टाप पर जो भी चोटियां है यहां पर अगर मैदानी अलागों में हलकी सी पारश होती है तो वहां पर बरफ इना ताय है तो कहीं न कहीं यह मान के चाह सकते हैं कि आने वाले दिनों में बरफ की परत है यह मोटी जरूर होगी और निचला आपों में रहात मिलेगी कि बहुचारे यहां पर जरूर पढ़ेंगे जिस तरह डिस्टिक एडमिनिस्ट्रेशन हो या फिर बीडिये भधरूआ हो लगातार यहां पर फेस्टिवल भी करुआ रहे हैं और साथ में जैसे कोई सुनो फेस्टिवल यहां पर जादा बरबारी हो जाती है तो उसके बाद जितने भी टूरिस्ट हैं वो तमाम इंडि स्टार्ट हो जाती है और यह जैसी बरबारी अगर भधरूआ शेर को चूती है उसके बाद तमाम टूरिस्ट जैस ओर रुवाना हो जाते हैं क्योंकि गर्मियों के दिनों में भी यहां पर देखने को मिलता है लेकर सर्थियों में और जादा राश होता है जिसका काफी लो अगरी है इसके कारण काफी लंबे समय से बारिश या बरबारी इस एरिये में नहीं हुई है तो लगातार यहां की के सान है वह भी उमीद करतें कब से कम इस तरह से बारिश हो और ताकि वह आने वाले समय में इस से वादी अच्छे से हो जादा आबादी पिलकूल इसी पे डिपेंड है और पहाड़ वाला एरिया है तमाम लोग जो है गाउं में रहते हैं